Hello everyone, welcome to WiFi Study which a part of Unacademy group. दोस्तों Only Repeated GK में आप सभी का स्वागत है और इस सेशन में हम सारे वो क्वेश्चन देखेंगे जो बार-बार पूछे जाते हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। टेलीग्राम आप लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो Saurabh Malik ऑफिशियल नाम से टेलीग्राम है, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी डेली Special Classes के टाइमिंग है ढाई बजे और रात में ग्यारह बजे। दोनों ही स्पेशल क्लास दोस्तों इंपॉर्टेंट होती है, तो दोनों क्लासेस को आप रेगुलर बेसिस देख सकते हैं। प्लस Subscription के बेनिफिट है live classes, structured course, weekly test, unlimited access और भी सारे बेनिफिट आपको आ, मिल जाते हैं प्लस Subscription में जब भी आप किसी भी कैटेगरी में कोई भी Subscription ज्वाइन करते हैं। और देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कोड की तो कोड आपका STUDY10 रहेगा, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और ये कोड सभी कैटेगरी में एप्लीकेबल है। दोस्तों अभी प्राइस हाइक होने वाले हैं तो आप ट्वेंटी परसेंट तक का सेव कर सकते हैं और इसमें भी आप लोगों को कोड STUDY10 ही यूज करना है किसी भी कैटेगरी में Subscription ज्वाइन करने के लिए। बाकी SSC assure plus twenty percent save कर सकते हैं आप, लिमिटेड ऑफर है ये, ठीक है, SSC कैटेगरी में ये भी आपके लिए बेस्ट है। महासंग्राम बैच और सफलता बैच अट्ठारह मई से स्टार्ट हो गया है, आप इसमें भी एनरोल कर सकते हैं। और आइकॉनिक Subscription के लिए भी आप कोड STUDY10 ही यूज करेंगे। आइकॉनिक के फीचर है priority in doubt solving, priority in live classes, बाकी आप डिटेल में देख सकते हैं। और जितने भी ये टेस्ट सीरीज SSC कैटेगरी में फ्री ऑफ कॉस्ट है दोस्तों, आप इनको भी देख सकते हैं। रेज हैंड करके आप लाइव क्लास में अपना डाउट पूछ सकते हैं और Unacademy से आप अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं Unacademy डाउट नाउ पे जाके, ठीक है, आज का डाउट नाउ पे जाके, ठीक है, अपना कोई भी मतलब जो भी आपके पास डाउट होता है उसमें यहाँ पे सबमिट करिए, आपको उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा।
दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, महासागर पृथ्वी की सतह के खाली स्थान को कवर करता है। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर आता होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। देखिए महासागर पृथ्वी की सतह को दोस्तों 71% से कवर करता है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, महासागर पृथ्वी की सतह को 71% क्षेत्र कवर करता है और पृथ्वी के जल का दोस्तों 97% हिस्सा रखते हैं। यानी कि जितना पृथ्वी पे जल है उसका 97% ओशंस के रूप में है। बाकी का जो बचा हुआ है दोस्तों पृथ्वी के जल का केवल 1% से भी कम ताज़ा जल है जिसको हम पी पाते हैं, जिसको पी सकते हैं, ठीक है ना। और 2 से 3% दोस्तों, यानी कि पूरा एग्जैक्ट नहीं है, 2 से 3% ग्लेशियर और बर्फ के रूप में निहित है। तो आप लोग समझ सकते हैं पूरा जो मैंने समझाया है और इसको याद रखिएगा। <clears throat> दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, होमी व्यारवाला भारत की पहली के रूप में प्रशंसित है, ये आप लोगों को बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आ, बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लेडी फोटो जर्नलिस्ट, यानी कि option B is the right answer. दोस्तों क्वेश्चन आता है कि भारत को मिश्रित अर्थव्यवस्था यानी कि मिक्स्ड इकोनॉमी कहा जाता है। भारत को मिक्स्ड इकोनॉमी क्यों कहा जाता है, यह आप लोगों को बताना है। <clears throat> देखिए भारत की जो अर्थव्यवस्था है दोस्तों वो मिक्स्ड है, क्योंकि इसमें पब्लिक सेक्टर यानी कि सार्वजनिक क्षेत्र, निजी क्षेत्र यानी कि प्राइवेट सेक्टर दोनों मिलकर काम करते हैं। तो इसके पीछे यही रीजन है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। दोस्तों अगर मैं बात करूं यहाँ पे प्राइवेट इकोनॉमी की, तो प्राइवेट इकोनॉमी वह इकोनॉमी होती है जहाँ पर केवल प्राइवेट सेक्टर काम करते हैं, और आपकी पब्लिक इकोनॉमी वह होती है जहाँ पर केवल गवर्नमेंट सेक्टर काम करते हैं। ठीक है, और अपने देश में दोस्तों दोनों ही सेक्टर काम करते हैं। अगला क्वेश्चन है सकल घरेलू उत्पाद यानी कि ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट क्या है। देखिए ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी कि जीडीपी, आपने बहुत बार सुना होगा कि जीडीपी की ग्रोथ इस साल इतनी रहेगी और ये ये जो एजेंसी है इसकी ग्रोथ इतनी बता रही है, मतलब ये काफ़ी सुनने को मिलता है। एक्चुअल में होता क्या है, देखिए final good and services produce in a economy in a financial year. जितने भी गुड और सर्विसेज प्रोड्यूस होंगे ड्यूरिंग द ईयर, एक साल में, एक फाइनेंशियल ईयर में, उसका जो ओवरऑल कैलकुलेशन होगी उसको दोस्तों जीडीपी बोलते हैं। यानी कि एक वित्तीय वर्ष में एक अर्थव्यवस्था में उत्पादित अंतिम वस्तुएं और सेवाएं। तो right answer is option D हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, जब दक्षिण एशियाई क्षेत्र सहयोग के लिए एसोसिएशन सार्क की स्थापना हुई थी उस वक्त भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? अब देखिए सार्क से संबंधित क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं और सबको पता है सार्क की स्थापना उन्नीस सौ पिचासी में हुई थी, है ना, ये क्वेश्चन अब नहीं आते हैं। बट उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे, ये एक अच्छा क्वेश्चन हो सकता है। और उस समय भारत के प्रधानमंत्री दोस्तों कौन थे? राजीव गांधी जी थे। तो right answer is option A, यह आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, चले जी अगला क्वेश्चन आता है, <clears throat> भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विभिन्न आधारों पर आ, किसी भी भारतीय नागरिक के साथ भेदभाव से संबंधित है? तो बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दैट इज ऑप्शन डी, यानी कि आर्टिकल 15 इज द राइट आंसर. अगला क्वेश्चन है सिल्वर फाइबर क्रांति से संबंधित है। Silver fibre revolution is associated to, तो सिल्वर फाइबर क्रांति से संबंधित है कपास यानी कि कॉटन। तो ऑप्शन यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, भारतीय मानक समय की गणना खालिस्तान के क्लॉक टावर से की जाती है। तो भारतीय मानक समय की गणना दोस्तों मिर्जापुर की क्लॉक टावर से की जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन आता है कि इंग्लिश चैनल में तैरने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? Who among the following was the first Indian woman to swim across the English Channel? तो यहाँ पे आरती शाह इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, ये आप लोगों को याद रखना है। 2007 में यूटीआई बैंक का नाम बदलकर खालिस्तान कर दिया गया था, यानी कि किस बैंक को पहले यूटीआई नाम से जाना जाता था 2007 तक? तो देखिए <clears throat> दोस्तों यूटीआई बैंक जो है वो पहले यानी कि एक्सिस बैंक था पहले, यूटीआई बैंक 2007 में इसका नाम बदल के एक्सिस बैंक कर दिया गया था। तो ये आप लोगों को याद रखना है। किस पार्टी की सरकार ने 1978 में एक दूसरे पिछड़ा वर्ग आयोग के गठन की घोषणा की? तो ये कौन सी पार्टी थी? तो यह पार्टी दोस्तों आपका जनता पार्टी थी। Janata party is the right answer. Question आता है, एक सेकंड भाई, ये कैसे, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जनता पार्टी हो जाएगा। बिकमिंग के लेखक कौन है? Who is the writer of Becoming? तो देखिए बिकमिंग जो बुक है उसके लेखक है मिशेल ओबामा, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लू जे या इंडिया इंडियन रोलर कितने भारतीय राज्यों का राज्य पक्षी है? तो ब्लू या फिर इंडियन रोलर ये दोस्तों एक बर्ड है, एक पक्षी है जो कि तीन राज्यों का राज्य पक्षी है। तो तीन कौन कौन से स्टेट है दोस्तों? ये आपका कर्नाटका हो जाएगा, ठीक है, उड़ीसा और आपका हो जाएगा तेलंगाना। तो ये तीन स्टेट है जिन आ, स्टेट का ये स्टेट बर्ड है, ठीक है, इंडियन रोलर। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, श्वसन पथ के ऊपरी हिस्से को छोटे बालों जैसी संरचनाओं के साथ प्रदान किया जाता है जिन्हें खालिस्तान कहा जाता है दोस्तों। तो इसे कहा जाता है सीलिया, यानी कि बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन 2018 में यूनेस्को द्वारा निम्नलिखित में से किसे विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है? तो जल्दी से आंसर बताइए।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा मुंबई की विक्टोरियन गोथर्ड और आर्ट डेको असेंबल, यानी कि क्वेश्चन आंसर आप का राइट आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, चलिए जी अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस कोयला खदानों में विस्फोट का कारण बनती है? तो कौन सी गैस है दोस्तों कोयला खदानों में विस्फोट का कारण बनती है? तो ये आपका मीथेन हो जाएगा। ठीक है, methane is the right answer. Question आता है कि अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय के नए अधियोजक के रूप में किसे चुना गया? <clears throat> देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ब्रिटेन के करीम खान को हेग स्थित अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय यानी कि आईसीसी का नया अभियोजक चुना गया है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? करीम खान। चलिए अगला क्वेश्चन आता है कि पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Pin Valley National Park is situated in, तो Himachal Pradesh is the right answer. यह आप लोगों को याद रखना है। भवाई किस राज्य का लोक नृत्य है? भवाई किस राज्य का लोक नृत्य है? दोस्तों Bhavai is a folk dance of which state? तो राजस्थान इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। क्वेश्चन है, भारत में नीली क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो who is known as the father of blue revolution in India? तो ब्लू रिवॉल्यूशन के फादर जो हैं वो हरीलाल चौधरी, सॉरी हीरालाल चौधरी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आप लोगों को याद रखना है। देखिए ये क्लास ना सुबह मॉर्निंग में होती है रेगुलर सिक्स ए एम पर, तो प्लीज़ आप इस लो, इसको रेगुलर फॉलो करिए। ठीक है, और इसके अलावा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, Saurabh Malik ऑफिशियल के नाम से है, वहाँ पे सारी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको प्रोवाइड करा दिए जाते हैं। पाँच हज़ार क्वेश्चन कवर कराने वाला हूँ दोस्तों, अगर आप सभी वीडियोज़ को देख लेंगे। ठीक है, फिर कुछ भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपका railway एग्जाम है चाहे SSC है, सब कवर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पीडीएफ पर।
और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि Unacademy पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए Unacademy पर मेरी दो Special Classes हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, Unacademy प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.